असलालेकुम आप्रियाम आज हम एक अरे का चोटा सा टोपिक डिस्कस करें वह तो हैं अक्सेसिंग इंडिविजन अलिमन्ट ऑफ अरे अरी जो होती है एक नमबर एलिमंट की लिस्ट होती है नमबर्स की लिस्ट हम कह सकते हैं और उनके अरे का नेम होता है उसमें का इंडेक यह हमारा अरे का नेम है अब इसका साइज क्या होगा साइज हम कह देते हैं कि 5 इसका साइज है इक मेंज हमारे पास 5 एलिमेंट का अरे है ठीक है अब यहां पर हम जो बना रहे है इस तरह से नहीं है यह हमारी अरे है फोड़ेंबर के 2,6,4,10,12, यह हमारी 5 एलिमेंट की एक अरे मेंने डिजाइन की है यह अरे का नेम है यह हमारा इंडेक्स यानिके total number of element 512345 यह हमारे element है और लास्ट लेक्चर में मैंने आपको सारी बेसिक चीज़े अरे के बारे में बताई की कि अर्ये का इंडेक्स नमबर हमेशे 0 से स्टार्ट होता है और ऑनवर्ड चाहता है 01234 अब जो size होगा उससे इंडेक्स नमबर उससे one less than होगा ओके यहां पर मैंने एक array design कर दी है यह array का name हो गया यह इंडेक्स नमबर हमने बता दी है कि इसका size है यह name है array का यह size है यह element है और यह index अब हमारा जो topic है उसकी तरफ हम आते है हमारा topic है कि accessing individual element of array individual element हमने एक access करना है इंडेक्स हमारी पूरी array है हम चाहते है कि हमने इस पूरी array में से एक specific number access करना है एक specific element access करना है तो उसका syntax क्या होगा उसका syntax जो है individual element को access करने का syntax क्या है और यह का name आएगा और यहाँ पे array का name आके यहाँ पे size नहीं आएगा index number जो element हमने अक्सेस करना है उसका index number हम write करेंगे और example क्या है हमने 4 को access करना है directly तो हम 4 का index number है वो है 2 यहाँ पर लिखेंगे 2 और यह आ गया 4 ओके हमने क्या करना है कि हमने directly access करना है एक individual number को उसका हम size की जगह पे हम index number राइट करेंगे और फिर यह राइट करेंगे ठीक है अब मैं example यहाँ पर राइट करते हूं example क्या है int sum sum क्या है array का name है size क्या है 5 okay यहाँ पे 2, 6, 4, 10, 5 अब हमने access करना है किसी भी individual number को individual element को तो किस तरह से करेंगे sum हमने करना है 0 index वाले element को करना है sum 1 index वाले को करना है 3, 2, 6 यह आ गया 4 3 index वाले को करना है तो इसकी value है 10 sum 4 index sorry okay जब हमने individual element को access करना है array की list में से अपनी पूरी array में से तो हम इस तरह से access करेंगे पहले array का नाम और index number जो element हमने access करना है उसका index number देंगे और उसके आगे वो element आ जाएगा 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 जएगा झाल झाल झाल